आजमगढ़ डायल 112 के सिपाही का एक व्यक्ति से मारपीट करने का वीडियो वायरल, पुलिस कार्यशैली पर खड़े हुए सवाल, सीओ को सौंपी गई जांच। आजमगढ़ में एक पुलिसकर्मी का पूछताछ के दौरान एक व्यक्ति से मारपीट का वीडियो वायरल हो रहा है। वीडियो आजमगढ़ के फूलपुर कोतवाली क्षेत्र का बताया जा रहा है। मारपीट कर रहे पुलिसकर्मी के डायल 112 सेवा से जुड़े होने की चर्चा है। हालांकि इसकी पुष्टि होना बाकी है। घटना रात में होने के चलते चेहरे स्पष्ट नहीं हो रहे, लेकिन वर्दी में जिस प्रकार से सिपाही पूछताछ करते करते अचानक से हमलावर हो जा रहा है और पहले पैर चलाकर जूते से मारता है और फिर कई थप्पड़ जड़ देता है। इस कार्रवाई से पुलिस की कार्यशैली पर एक बार फिर सवाल खड़े हो जाते हैं। फूलपुर क्षेत्र के साथ ही आजमगढ़ में यह वीडियो तेजी से वायरल हो रहा है। बताया जा रहा है कि फूलपुर कोतवाली क्षेत्र के खानपुर मुड़ियार में पति पत्नी के बीच विवाद की सूचना पर डायल 112 पुलिस पहुंची थी। इसी में पूछताछ के बाद मारपीट हो गई। हालांकि इस वीडियो की असलियत जांच के बाद ही पता चल सकेगी। वहीं मामले में एसपी सिटी शैलेंद्र लाल ने कहा कि वीडियो की जांच सीओ फूलपुर को सौंपी गई है। रिपोर्ट के आधार पर संबंधित व्यक्ति के खिलाफ वैधानिक कार्रवाई की जाएगी। बाइट शैलेंद्र लाल, पुलिस अधीक्षक आजमगढ़।
माध्यम से एक वीडियो संज्ञान में आया है, जिसमें एक कांस्टेबल एक व्यक्ति के साथ अभद्रता करता नजर आ रहा है। इसकी जांच सीओ फूलपुर को सौंपी गई है। शीघ्र ही इस कांस्टेबल के विरुद्ध नियमानुसार दंडात्मक कार्रवाई की जाएगी।